दो सितंबर का राशी फल आईए एक एक कर जानते हैं क्या कहती है आपकी राशी मेश राशी आज का दिन आपके लिए उतार चड़ाव भरा रहेगा आप जीवन साथी के लिए किसी नए काम के शुरुवात कर सकते हैं पूर्णे कारियों से आपको लाव मिलेगा ब्रिशव राशी आज का दिन आपके लिए तनावग्रस्त रहने वाला है आपको अपने आवश्यक कामों में ढहिल देने से बचना होगा आप किसी सरकारी योजना को लेकर कोई प्लानिंग कर सकते हैं मिथॣ राशी आज का दिन आपके लिए एक के बाद एक समस्या लेकर आने वाला है आपको किसी वाद विवाद से दूर रहने की आवश्यक्ता है आपके कुछ विरोधी पंते कामों में रोड़ा अटका सकते हैं करक राशी आज का दिन सामाजिक छेतर में कारिरत लोगों के लिए अच्छा रहने वाला है आपको किसी से मांग कर वाहन चलाने से बचना होगा आपको वाहन साउधानी से चलाना होगा सिंगराशी आज का दिन आपके लिए किसी बड़े नेड़े को सूज बूच से लेने के लिए रहेगा, कारिक छेत्र में आप कोई परिवर्तन कर सकते हैं आप संतान से किसी किये हुए वादे को पूरा करेंगे कन्या राशी आज का दिन आपके लिए किसी वाद विबाद से दूर रहने के लिए रहेगा, छोटे बच्चे आपसे किसी चीज की फर्माईश कर सकते हैं, आपको अपने आसपास रह रहे, शत्रूओं को पहचानना होगा तूला राशी आज का दिन बिजनेस कर रहे लोगों के लिए कमजोर रहेगा, आपको सावधान रहने की आवशकता है, आप कहीं सरकारी योजना में धन लगा सकते हैं ब्रिश्चिक राशी आज का दिन आपके लिए ब्यापार में किसी बड़े निवेश को करने के लिए रहेगा, आपको किसी विश्यस ब्यक्ति से मिलने का मौका मिलेगा आप अपने आवश्यक कामों को लेकर साउधानी बरते हैं धनूराशी आज का दिन आपके लिए बाकी दिनों की तूलना में अच्छा रहने वाला है आप किसी मांगलिक कारेकरम में सम्मिलित हो सकते हैं विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई लिखाई पर पूरा फोकस बनाए रखना होगा मकर राशी आज का दिन आपके लिए समस्याओं से भरा रहने वाला है आप योजना में कुछ बदलाव भी कर सकते हैं आपको अपनी आर्थिक इस्थिति की चिंता सता सकती है कुम्भराशी आज के दिन आपको स्वास्त को लेकर सचेत रहना होगा कारेक छेतर में कुछ मुस्किलों का शामना करना पड़ेगा परिवार में किसी बात को लेकर टेंशन बनी रहेगी मीन राशी आज का दिन आपके लिए वाड़ी और ब्यवहार में मर्धुरता बनाए रखने के लिए रहेगा आपके घर किसी मांगली कारेक्रम का आयोजन हो सकता है आप कहीं घूमने फिरने जाने की प्लानिंग कर सकते है अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें